दोस्तों कभी-कभी हम लोग ऐसे बोलते हैं, अरे भैया सब्र रखो, या कभी-कभी सब्र करो, ऐसे भी बोलते हैं, सब्र करो तुम अंग्रेजी सीख जाओगे, मेहनत करो, आज ही एक ही दिन में थोड़ा आ जाएगी। धैर्य रखो तुम अंग्रेजी सीख जाओगे, सब्र करो, सब्र रखो, धैर्य रखो, तुम्हें पंद्रह मिनट में खाना मिल जाएगा, ठीक है, बहुत घबराओ मत, खाना तैयार हो रहा है, दाल चावल बन गया, रोटी बन रही, पंद्रह मिनट में तुम्हें खाना मिल जाएगा। We speak this types of sentences in our day to day conversation in Hindi also, and for that you need to know English, and I am just going to tell you how to make sentences based on this. सब्र रखो, धैर्य रखो, मैं तुम्हें पढ़ा दूंगा। अब मान लीजिए कोई बच्चा है, परेशान किया है, या कोई स्टूडेंट ही है, सर वो पढ़ा दीजिए, पढ़ा दीजिए, पढ़ा दीजिए। अरे भैया सब्र रखो, सब्र रखो, धैर्य रखो, मैं तुम्हें पढ़ा दूंगा यार, काहे परेशान हो रहे हो, ठीक है। तो सब्र करो, धैर्य रखो, सब्र करो, पिताजी आ जाएंगे, ऐसे हम बोलते हैं। तो इसके लिए हम हैव पेशेंस का प्रयोग करते हैं। कैसे प्रयोग करते हैं देखिएगा जरा। Have patience you will learn English, have patience you will get food in fifteen minutes, have patience I will teach you, have patience father will come. अच्छा, हैव पेशेंस की जगह पे हम कुछ चीज़ों का और प्रयोग कर सकते हैं, जैसे हम कीप पेशेंस भी प्रयोग कर सकते हैं, हैव पेशेंस या कीप पेशेंस, कीप का मतलब ही रखना होता है, या हम बी पेशेंट। नाउ देखिए कितनी मज़ेदार बात है, मैं आपको स्लाइड दिखाता हूँ। हैव पेशेंस के स्थान पे कीप पेशेंस या बी पेशेंट या होल्ड योर हार्सेस, हम तीन तरह का और प्रयोग कर सकते हैं। तो हैव और कीप तो दोनों रखना के सेंस में हो गया। पेशेंट का दो अर्थ होता है, पेशेंट का मतलब मरीज होता है, पेशेंस का मतलब जो होता है धैर्य, और पेशेंट का मतलब धैर्यवान, मतलब धैर्यवान बनो। और होल्ड योर हार्सेस ये जो आपका दिया गया है ये एक्चुअली इडियामेटिक यूज, इडियामेटिक फ्रेज है, इसका भी प्रयोग करके आप बहुत अच्छा कर सकते हैं। तो ये आप बोलते होल्ड योर हार्सेस, तो हाई पेशेंस के स्थान पर इन तीनों का भी प्रयोग कर सकते हैं। अच्छा, हम आगे ये भी जोड़ सकते हैं कि भाई ऐसा है कि धैर्य रखो, मैं तुम्हें अंग्रेजी पढ़ा दूंगा, धैर्य का फल मीठा होता है, सब्र का फल मीठा होता है। तो पेशेंस पेज है ये, P A Y S, that is patience pays, P A Y S, raise नहीं है, पी ए वाई एस है। पेशेंस, सब्र का फल मीठा होता है, मतलब पेशेंस पेज हो जाएगा, राइट। तो उम्मीद है कि आपको अच्छा लग रहा होगा और आप अपनी इंग्लिश को इम्प्रूव कर पा रहे होंगे। प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए ताकि मेरा उत्साह बढ़ सके। Thank you very much.